आप सब लोगों को रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज हम देखने वाले हैं इसमें पाश्चात्य काव्यशास्त्र में जो दूसरा पार्ट है हमारा अरस्तु। अरस्तु और उनके जो काव्य के सिद्धांत हैं। अरस्तु के देखिए दो तीन काव्य सिद्धांत हैं, उन तीनों को आपको याद रख लेना है। सबसे पहले अनुकरण के ऊपर इन्होंने बात की, अनुकरण के बाद इन्होंने त्रासदी की बात की, त्रासदी के बाद तीसरे नंबर पर इन्होंने विरेचन की बात की। ये तीन सिद्धांत रहे इनके। इसके साथ साथ काव्य को लेकर के इनकी जो कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं वो आपको याद रख लेनी है कि साहित्य को लेकर के अरस्तु के क्या-क्या विचार रहे, उन चीजों को आप देखते हैं। इसके अलावा अरस्तु के बारे में आपको थोड़ा सा इसका सामान्य परिचय याद रख लेना है। साथ ही साथ अरस्तु के कुछ विचार यानी कि अरस्तु के प्रमुख कथन हैं उन पर भी ध्यान देना है। ठीक है, वहां से भी आपको प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ये जो चार पांच तरीके हैं इन्हीं से आपको प्रश्न बनेगा। एक पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि अरस्तु के जो प्रमुख काव्य सिद्धांत हैं जिनमें से अनुकरण, त्रासदी और विरेचन हो जाएंगे। फिर उसके बाद अरस्तु का सामान्य परिचय दूसरे नंबर पर, तीसरी अरस्तु के प्रमुख कथन, चौथा आपको याद रख लेना है कि काव्य को लेकर के अरस्तु की क्या-क्या बातें रहने वाली हैं या फिर अरस्तु से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण ऐसे तथ्य हैं जिन तथ्यों पर आपको विचार करना है। यही बातें हैं जो आपको थोड़ा सा इसमें ध्यान रखनी है। बाकी कोई ऐसा आ, मुश्किल प्रश्न मेरे हिसाब से आपको यहाँ से नहीं बनेगा। ठीक है, तो चलिए इसको हम शुरू कर देते हैं अरस्तु और उनके काव्य सिद्धांतों के बारे में। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर है अरस्तु का सामान्य परिचय, जिसको आपने एक बार देखना है। जन्म स्थान मैसो मैसिडोनिया यानी कि मकदूनिया में इनका जन्म हुआ। ठीक है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा कि अरस्तु जो रहे ये भी एक यूरोपीय काव्य चिंतक माने जाते हैं देखना। और साथ ही साथ आपको ये याद रख लेना है कि उत्तरी यूनान का जो ये भाग रहा, जो मैसिडोनिया रहा यानी कि जो मकदूनिया था, ठीक है, तो उत्तरी यूनान के जो मैसिडोनिया रहा ये प्रायद्वीप जो रहा आपका यूनानी जो बस्ती है, ठीक है, इसमें जिसका नाम है स्टेगी, ऐसे स्टेगिरस, स्टेगिरस, ये एक जगह रही जहां पर जो है इनका जन्म हुआ। ठीक है, स्टेगिरस, ठीक है, यूनान में, यूनान के मकदूनिया में इनका जन्म हुआ तीन सौ चौरासी ईस्वी पूर्व में और तीन सौ बाईस ईस्वी पूर्व में इनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई थी। ठीक है, तो ये सामान्य सी चीज है जो आपको अरस्तु के बारे में पता होनी चाहिए, मतलब इनका जन्म इत्यादि जो है वो कहाँ पर रहा। दूसरी चीज है मूल जो यूनानी नाम था वो क्या था इनका, एरिस्टोटल रहा। ठीक है, यूनानी नाम इनका क्या माना जाता है, एरिस्टोटल, और बाद में इनको अरस्तु के नाम से भी जाना गया।
इनके पिता निकोमैक्स थे, जो मकदूनिया के राजा अमिंतास तृतीय के जो है वो चिकित्सक माने जाते हैं। ये बात आपको ध्यान में रख लेना है। निकोमैक्स जो है वो इनके क्या रहे, पिता रहे, और जो कि मकदूनिया के राजा के एक तरीके से राज्य चिकित्सक आप कह सकते हैं, शाही चिकित्सक जो है वो रहे। अब यहाँ से आपको ये ध्यान रख लेना है कि इनके पिता जो चिकित्सक थे, इनका इनके जीवन पर काफी प्रभाव पड़ा और इनका जो विरेचन सिद्धांत है ना, वो उन्होंने इसी चिकित्सा शास्त्र के संदर्भ में ही इन्होंने विरेचन का मतलब लिया है, क्योंकि विरेचन जो है वो चिकित्सा में ही लिया जाता है। ठीक है, विरेचन का मतलब वैसे क्या होता है? विरेचन का मतलब होता है आपका शुद्ध करना किसी चीज को। तो यहाँ पर भावों के शुद्धिकरण को ही विरेचन कहा गया है इसके द्वारा। ठीक है, तो यहाँ पर ये बात आप ध्यान में रखिए कि जो आपके अरस्तु थे, इनके पिता रहे चिकित्सक, और चिकित्सा शास्त्र के जो आधार पर ही इन्हें आ, क्या बोला गया, यानी कि इन्होंने अपने विरेचन सिद्धांत की बात कही है। ठीक है, ये बात याद रख लेनी है आपको। अब यहीं से ही आपको याद एक और चीज भी ये रखनी है कि ये जो अरस्तु रहे चिकित्सा शास्त्र से संबंधित इनकी जो समझ थी, ऐसा माना जाता है कि वो इनकी जन्मजात ही हो गई थी और ये चिकित्सा विज्ञान के जो है जन्मजात उत्तराधिकारी भी इन्हें माना जाता है। ठीक है, ये बात आप एक बात जरूर इससे याद रखिए कि किशोरावस्था में ही इन्होंने चिकित्सा और जीव विज्ञान के बारे में सीख लिया था, ऐसा माना जाता है। ठीक है, और दूसरी चीज आती है कि इनके पिता की जब मृत्यु हो गई थी तो उसके बाद क्या हुआ, इन्होंने प्लेटो की अकादमी में प्रवेश किया, यानी कि ये क्या हुए, जो आपका प्लेटो की जो एकेडमी थी जिसे एकेडमिया के नाम से जाना जाता था, देखना जो हमने पहले देखी। ठीक है, तो उसमें इनको क्या हुआ, जो थ्री सिक्सटी सेवन ईस्वी पूर्व यानी कि तीन सौ सड़सठ ईस्वी पूर्व में इन्होंने क्या किया, प्लेटो की अकादमी में प्रवेश किया और यहाँ पर इन्होंने 20 वर्षों तक जो है ये प्लेटो के संपर्क में रहे, ऐसा माना जाता है। और इसी के चलते इनके ऊपर प्लेटो की विचारधारा का प्रभाव भी जो है वो पड़ा है। ठीक है, ये बात आपको जरूर याद रख लेनी है देखना कि यहाँ पर प्लेटो की अकादमी इन्होंने कितने वर्षों तक जो है वो इनके संपर्क में रहे, आपके 20 वर्षों तक इनके संपर्क में रहे, और जिससे इनके ऊपर प्लेटो और सुकरात के विचारों का प्रभाव जो है वो पड़ा, क्योंकि प्लेटो के गुरु कौन थे, सुकरात थे। ठीक है, और उन्हीं की जो काव्य चिंतन की जो धारा है वो अरस्तु में भी आपको देखने को मिलती है। ठीक हो गया। इसके अलावा इनकी पत्नी कौन थी, इनकी पत्नी थी पाइथियास। ये एसस की राजकुमारी थी। एसस एक जगह रही यहाँ पर, ठीक है, कि ये जो आपका प्लेटो है। पाइथियास जो है वो इनकी क्या रही, प्लेटो नहीं सॉरी अरस्तु इनकी पत्नी थी। हालांकि वैसा प्रश्न भी आज तक तो नहीं पूछा गया है ऐसे रिश्तेदारों से संबंधित, लेकिन अगर कभी कभार आ जाए तो देख लेना इसको, ठीक है। गुरु इनके प्लेटो थे, शिष्य इनके सिकंदर थे, ये आप ध्यान में रखिए। जो सिकंदर महान हुए बाद में शासक, वो इनके क्या रहे, शिष्य रहे हैं, ठीक है। तो ये बात आपको याद रख लेना है। और सिकंदर जब तेरह वर्ष के थे तो तभी इनके वो शिष्य हो गए थे, ठीक है। तो ये चीज आप यहाँ पर याद रखना है ना। और अरस्तु की अवस्था उस वक्त मानी जाती है कि बयालीस वर्ष की जो अवस्था उनकी रही, जिस वक्त तेरह वर्षीय जो सिकंदर, जो बाद में सिकंदर महान के नाम से हुआ, उनका ये गुरु बने। ये बात भी आप याद रखना चाहें तो रख सकते हैं, ठीक है। प्रमुख रचनाएं इसकी कितनी थी, वैसे मानी जाती हैं कि लगभग 400 इसकी रचनाएं रही हैं, लेकिन उनमें से जो मुख्य हैं पोइटिक्स हैं, रिटोरिक्स हैं, यानी कि भाषण शास्त्र से संबंधित इनका रिटोरिक्स हैं, ठीक है। और पॉलिटिक्स यानी कि जो आपका राजनीति एक इनका ग्रंथ रहा, और वसीयतनामा, तो ये ग्रंथ भी बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है देखना इनका। वसीयतनामा में इन्होंने जो अपने दासों से दासों को जो है वो मुक्त करने की बात कही है, ठीक है। और ये बात आप इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान रख लेना कि दास मुक्ति या दास प्रथा से मुक्ति की बात जो है वो किसने की थी, अरस्तु ने की थी। सबसे पहले दासों को मुक्त करने की जो बात इन्होंने ही की थी। ओके, एक चीज ध्यान रख लेना, इनके इन्होंने दासों की मुक्ति की बात तो की थी, लेकिन अपनी मृत्यु के पश्चात, और साथ में बोला था कि जो मेरे दास हैं वो जो मेरे परिवार वालों के दास जो है वो नहीं रखें रहेंगे, ठीक है। तो यहां पर आपको याद रख लेना है। अब इसके बाद अरस्तु की रचनाएं एवं उनकी विषय वस्तु, पहले पहला आपको ये चीज देखनी है। हालांकि 400 रचनाएं आपके काम की नहीं है, आपके काम की जो रचनाएं थी इनके बारे में वो कितनी है, वो केवल 3 या 4 ही रचनाएं हैं जो पीछे लिख दी गई हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है पेरीपोइटिक्स। इसे ही बाद में पोइटिक्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, इसी का नाम है पोइटिक्स, ठीक है। पेरीपोइटिक्स जो रचना रही है ये काव्यशास्त्र विषयक इनका सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ माना जाता है, जिसमें 26 अध्याय और 50 पृष्ठ हैं। ये प्रश्न प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा जा चुका है, देखना पीवाईक्यूज में आपको मिलेगा कि पोइटिक्स में कितने पृष्ठ और कितने पेज हैं। तो 26 अध्याय और 50 पृष्ठ हैं इसमें। इसमें काव्य की उत्पत्ति, काव्य की प्रकृति, काव्य का सत्य, काव्य के भेद और काव्य प्रयोजन, इन सभी विषयों पर विचार किया गया है। इन शॉर्ट कहने का मतलब ये है कि ये जो रचना किसकी इसकी रही है, अरस्तु की रचना रही है, इस रचना में क्या हुआ है, जो काव्य के मूलभूत सिद्धांत हैं उनका विवेचन जो है वो पोइटिक्स में किया गया है। तो ये वाला प्रश्न आपको इस तरीके से भी पूछा जा सकता है देखना कि प्लेटो सॉरी अरस्तु के जो काव्य के संदर्भ में जो मूल सिद्धांत हैं वो किस रचना में देखने को मिलते हैं, तो पोइटिक्स। पोइटिक्स का ही अन्य नाम है काव्यशास्त्र। इस रचना का नाम अगर आपको ऐसा प्रश्न पूछे कि काव्यशास्त्र के लेखक कौन है, तो आपको सिंपल याद रख लेना है कि काव्यशास्त्र का मतलब है पोइटिक्स या फिर पेरीपोइटिक्स, तो दोनों ही चीजें, तीनों ही नाम आपको ध्यान में रखने हैं। ठीक है, तो पहली चीज तो हो गई ये किससे संबंधित है, काव्य के सिद्धांतों, मूलभूत सिद्धांतों से संबंधित रचना। इसके अलावा दूसरी चीज क्या रही इसमें, पेरीपोइटिक्स में ट्रेजेडी यानी कि दुखांत नाटक, जो ट्रेजेडी का सिद्धांत इसने बाद में खुद अलग से दिया ना, तो वो भी इसी पेरीपोइटिक्स में रहा है। और इसके अलावा ट्रेजेडी के अलावा इन्होंने एपिक यानी कि महाकाव्य और कॉमेडी यानी कि सुखांत नाटक की चर्चा इन्होंने अनुकरणात्मक काव्य के रूप में की है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, इसे भी आप एक बार जरूर याद रखें कि जो पोइटिक्स नामक रचना रही है, ठीक है, इसमें इन्होंने दुखांत, सुखांत और महाकाव्य जो रहे हैं नाटक, ठीक है, इनके बारे में भी इन्होंने बोला कि इनकी चर्चा जो है वो अनुकरणात्मक काव्य के रूप में होनी चाहिए। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो अरस्तु थे ये नाटक और महाकाव्य, नाटकों में दोनों ही सुखांत और दुखांत, और जो महाकाव्य है इन्हें बोलता है कि ये अनुकरण, अनुकरणात्मक काव्य है भाई, ठीक है, अनुकरण ही किया गया है नाटक में भी, सुखांत में भी, दुखांत में भी किया जाता है ना। तो यहाँ पर आप एक चीज ध्यान रखेंगे कि जो प्लेटो ने अनुकरण का सिद्धांत पहले दिया, उस अनुकरण के सिद्धांत में इन्होंने थोड़ा सा संशोधन या परिवर्तन किया है। वो क्या है वो हम आगे इनके अनुकरण के सिद्धांत में जरूर देखेंगे, ठीक है। अभी फिलहाल आपको इतना ही यहाँ पर ध्यान में रखना है। ट्रेजेडी का विस्तृत विवेचन पोइटिक्स के छठे से ग्यारहवें अध्याय तक किया गया है। ये बात भी महत्वपूर्ण है, तो इसको भी आप एक बार जरूर देखिएगा कि ट्रेजेडी यानी कि जो आपका दुखांत नाटक है, इसके, इसका विवेचन इन्होंने विस्तृत रूप से कहां पर किया है, पोइटिक्स के छठे से ग्यारहवें अध्याय तक, यानी कि पांच छह अध्याय जो है इसने किससे रखे हैं, इसी से संबंधित रखे हैं। छह सात आठ नौ दस ग्यारह यानी कि छह अध्याय हो गए किससे संबंधित, जो आपका ट्रेजेडी से संबंधित है। और इसी ट्रेजेडी के क्रम में ही उनका प्रसिद्ध विरेचन सिद्धांत भी आया है। प्रश्न आपको ऐसे पूछा जा सकता है देखना कि अरस्तु ने तीन सिद्धांत दिए और उनका जो ट्रेजेडी के क्रम में ही विरेचन सिद्धांत जो है वो आया है। तो आपको ये लाइन ठीक करनी है, बल्कि गलत ये नहीं करनी है। ऐसे करके आप इसको याद रखेंगे। अब ये क्या है, ट्रेजेडी क्या है, विरेचन क्या है और आपका अनुकरण क्या है, इनके बारे में आगे देखेंगे। लेकिन अभी बात हो रही है कि पोइटिक्स में ही ये सारी चीजें जो है वो बताई गई है देखना।
तीनों ही इनके सिद्धांत जो आए हैं वो इन तीनों ग्रंथों में मिलते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ चीजें छोटी-छोटी रहेंगी, उनको देखिए। यहाँ पर इनकी जो पोइटिक्स नामक रचना रही है, इसमें 26 अध्याय हैं, देखना। ये पांडे वाली बुक से है, मैंने पहले भी कहा था कि वहां से देखेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, बहुत अच्छी बुक है, हर एक चीज वहां से देखना। और एक आपके लिए जो खुद का काम है वो आपको ये करना है कि प्लेटो सॉरी अरस्तु के काव्य में जो है वो बहुत सारे शब्द आए हैं, देखना, जिस जो आपके यूनानी शब्द हैं उसके हिंदी रूपांतरण भी और अंग्रेजी रूपांतरण भी आपको दिए रहेंगे, वो आपको इसी बुक से ही देखने हैं, ठीक है। कि कैथार्सिस का अर्थ क्या है, मिमेसिस का अर्थ क्या है, ऐसे जितने भी जो शब्द हैं जो अरस्तु ने रखे हैं उनको आप एक बार जरूर देखिए। चाहे आपका माइथोस हो गया, वो क्या चीज है, ठीक है, एथोस हो गया, वो क्या है, पाथोस है, वो क्या है, ये सारे जो शब्द हैं उन्हें भी आप एक बार जरूर देखिएगा इसी बुक से ही, क्या पता उनके बारे में भी आपको पूछा जाए। उनका अंग्रेजी और हिंदी मीनिंग जो है वो आपने जरूर याद रख लेना है, ये पांडे की बुक में दिए हुए देखना। इसी पेज के अगली साइड है जहां से मैंने ये पेज आपके लिए उठाया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पहले से पांचवें अध्याय तक क्या है इसमें, क्योंकि ये रचना इनकी सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण रचना है, इसीलिए इसको ही आपने ज्यादा फोकस करना है, ठीक है। तो अनुकरणात्मक काव्य के रूप में त्रासदी यानी कि ट्रेजेडी, महाकाव्य, एपिक तथा प्रहसन कॉमेडी का विवेचन तथा माध्यम, विषय एवं पद्धति के आधार पर इनका परस्पर भेद। जो हमने पीछे पढ़ा ना कि अरस्तु ने काव्य के क्या किए हैं, दो तीन भेद इसने माने, कौन कौन से, जिसमें से आपका कॉमेडी, जिसमें आपका ट्रेजेडी और एपिक हैं। ये बोल रहा है जो हमने पीछे पढ़ा कि अनुकरणात्मक काव्य के रूप हैं। तो इसका अध्ययन इन्होंने कहां पर किया है, यानी कि कहां पर इन्होंने इसको रखा है, तो ये इन्होंने पहले से पांचवें अध्याय के बीच में ये बात की है। छठे से उन्नीसवां अध्याय जो रहा, ये इस ग्रंथ का केंद्रीय भाग है। ये बात भी आपको ध्यान रख लेनी है, देखना टोटल 26 अध्याय हैं, लेकिन केंद्रीय भाग 6 से लेकर के 19 तक का माना जाता है। इसमें त्रासदी का विस्तार से विवेचन है, ये हमने पीछे भी पढ़ लिया, तथा इसकी परिभाषा, संरचना, प्रभाव इत्यादि का वर्णन छठे से 19वें अध्याय तक ही आपको त्रासदी के बारे में मिलता है। और साथ ही साथ ये भी ध्यान रखिए कि महाकाव्य और त्रासदी का तुलनात्मक मूल्यांकन जो है वो 26वें अध्याय में भी इसने बाद में फिर से किया। ये बात भी महत्वपूर्ण है देखना अरस्तु से, ठीक है। इसके अलावा 20वें अध्याय में पद विभाग आदि का व्याकरणिक विवेचन है, 21 और 22 में पदावली और लक्षणा का निरूपण है, और 23 और 24 महाकाव्य के स्वरूप का विवेचन करता है। 25वें में प्लेटो या अन्य लोगों द्वारा काव्य पर किए गए आक्षेपों का निराकरण है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहां पर ही इन्होंने अरस्तु और प्लेटो, यानी कि प्लेटो के जो सिद्धांत है ना कि काव्य का निष्कासन हो जाना चाहिए, उसको निकाल देना चाहिए साहित्यकार को, तो यहाँ पर जो है इस चैप्टर में इन्होंने उन सब का जो है वो निराकरण किया है और वहां पर इन्होंने बताया है कि क्यों जो है वो अनुकरण जरूरी है और क्यों जो है वो अनुकरण सही है, गलत नहीं है। ठीक, ठीक है, तो ये चीज इन्होंने कहां पर बताई है, 25वें अध्याय में बताई है। तो 25वां अध्याय, 1 से 5 अध्याय, 6 से 19 अध्याय, है ना, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, इन्हें आप एक बार जरूर देखिएगा। ठीक है, अगला जो नाम आता है देखिए ये है रिटोरिक्स, मतलब इसकी दूसरी रचना थी। ये भाषा शास्त्र से संबंधित है, जिसमें भाषा एवं भाषणों और भावों का चित्रण जो है वो देखने को मिलता है। तीसरी है वसीयतनामा, इसको आप याद रखिएगा, ये दास प्रथा से मुक्ति का घोषणा पत्र माना जाता है, इसे भी आप एक बार जरूर देखिए, है ना। ये रचना भी महत्वपूर्ण हो सकती है। दास प्रथा से मुक्ति का घोषणा पत्र जो है वो किस ग्रंथ को कहा जाता है, ऐसा प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि ये वसीयतनामा में ही इन्होंने ये बात कही थी। ठीक है, एक साथ ही साथ इनका एक चौथा जो ग्रंथ था जो पॉलिटिक्स था, जिसे राजनीति के नाम से भी जाना जाता है, देखना, इस राजनीति नामक ग्रंथ में ही इन्होंने क्या किया है, इन्होंने जो विरेचन नामक शब्द आया है देखना, ठीक है, वहां पर इन्होंने जो विरेचन के बारे में सही तरीके से क्या किया है, व्याख्या इसकी की है। तो देखिए विरेचन शब्द का अगर इस्तेमाल किया है तो वो अरस्तु ने कहां पर किया, वो पोइटिक्स में किया। लेकिन अगर हम बात करें कि विरेचन शब्द की इसने परिभाषा जो है वो या उसको व्याख्यायित कहां पर किया, तो वो राजनीति नामक ग्रंथ में किया है। ये प्रश्न आपको पूछा जा सकता है देखना, अगर आपको ऐसा प्रश्न आए कि त्रासदी के विरेचन के संदर्भ में विचार प्रस्तुत कीजिए, तो ध्यान ये रख लेना है कि अरस्तु ने अपने जो इनका पोइटिक्स है वहां पर इसने क्या किया, वहां पर इसने विरेचन शब्द की जो पहले पहल या इसका प्रयोग किया, लेकिन इसको सही तरीके से व्याख्यायित कहां पर किया, राजनीति या पॉलिटिक्स नामक ग्रंथ में इसने इसको क्या किया, सही तरीके से आपको व्याख्या की। ठीक है, तो ये हो गई इनकी रचनाएं, उनकी विषय वस्तुएं कि क्या-क्या इनकी रचनाओं में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो थोड़ा सा आप इसको एक बार जरूर देखिए, जो जो चीजें हैं पांडे वाली बुक से देखेंगे तो वहां की एक एक लाइन जो है वो बहुत जरूरी है। साथ ही साथ डॉक्टर भगीरथ मिश्र की पुस्तक को देखेंगे, वो भी ज्यादा अच्छी है, वहां से भी आप जो है इनके बारे में चीजें लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद क्या आता है, इनका अनुकरण सिद्धांत। अब जो दूसरा महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है इनके सिद्धांतों को लेकर के। अनुकरण सिद्धांत इन्होंने भी दिया, प्लेटो ने भी दिया, लेकिन अगर आप दोनों आपके सामने हो तो आप निश्चित तौर पर प्लेटो के बाद प्लेटो की तरफ ही जाएंगे। अगर प्लेटो नहीं है तब आप डेफिनेटली अरस्तु ही करेंगे। प्लेटो के बाद अनुकरण पर विस्तृत विवेचन करने वाले जो चिंतक हैं ये अरस्तु को ही माना जाता है, ये बात आप सब लोग जानते ही हैं। अरस्तु ने प्लेटो के अनुकरण सिद्धांत को निरस्त न करते हुए उसे एक नया अर्थ प्रदान किया है। बहुत बार आपको जो है वो ये प्रश्न जो है विचार करने के लिए पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। तो बहुत सारे लोगों को ये लगेगा कि अरस्तु ने तो प्लेटो के उसका विरोध किया, विरोध तो किया लेकिन निरस्त नहीं किया उसको पूरी तरीके से कि भाई जैसा प्लेटो ने बोला वैसा नहीं है। ठीक है, टोटली इसने इसको नहीं नकारा, लेकिन उसमें एक नया अर्थ इसने प्रदान किया। ये बात आपको ध्यान में रखनी है और ये नया अर्थ क्या है ये आगे मिलेगा आपको। अरस्तु अपनी रचना पोइटिक्स, यहाँ पर पिएटिक्स हो गया, ये पोएटिक्स होगा, ठीक है। इसके 25वें अध्याय में कवि को भी अनुकर्ता माना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो अरस्तु है देखना पोइटिक्स, मैंने बोला ना कि 25वें अध्याय में इसने क्या किया है, जो आपका प्लेटो रहा और अन्य जो कवि रहे हैं उनके द्वारा किए गए जो कविता के ऊपर आक्षेप हैं या अनुकरण के ऊपर जो कही गई बातें हैं, इसका निराकरण इन्होंने 25वें अध्याय में किया है। इसलिए ये 25वां अध्याय जो है इस पुस्तक का बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण और उपयोगी हो जाता है। तो वहां पर ये कवि को भी क्या बोल रहा है कि कवि भी अनुकरण करता है, ठीक है। जिस तरीके से राजनीति शास्त्र बाकी दूसरे जो सब्जेक्ट्स रहे हैं उनमें अनुकरण की बात करता है, तो यहाँ पर ये कवि को भी क्या करता है, अनुकर्ता मानता है और उसके अनुकार्य का विवेचन करते हुए ये कहता है कि चित्रकार अथवा किसी भी अन्य कलाकार की ही तरह कवि भी अनुकर्ता है, अतएव उसका अनुकार्य अनिवार्यतः उन तीन प्रकार की वस्तुओं में से ही कोई एक हो सकती है। यहाँ पर इनके कहने का मतलब क्या है कि भाई एक कवि भी जो है वो अनुकरण ही करता है। अब ये उसमें तीन चीजें हो सकती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है देखना, इसे आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो मतलब अरस्तु के द्वारा आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने जो अनुकरण के प्रकार हैं वो ये माने हैं। कितने तरीके से? तीन तरीके से। पहला क्या है, जैसी वे थी या हैं। अनुकरण में क्या चीजें होती हैं, एक चीज पहले होती है ना, हम उस चीज के बारे में क्या है पहले पहल सोचते हैं कि वो कैसी रही होंगी या अभी वो कैसी हैं। मान लीजिए आपने एक, एक तस्वीर को देख के वैसी ही तस्वीर बाद में बनानी है, तो पहली चीज थी कि जैसी वो थी या वो है वैसी ही आपको आगे बनानी है। तो पहली चीज है कि जैसी वो थी, अनुकरण के लिए कोई भी चीज क्या है, जैसी वो थी वैसी वो रखनी है। दूसरी चीज, जैसी वे कही या समझी जाती हैं। अब साहित्य के संदर्भ में यहाँ पर बात आ रही है, तो मतलब जिस तरीके से पहले बात जो कही गई है उसी तरीके से क्या वो समझी जा रही है, यानी कि कोई रचना, कोई कलाकृति भी पहले अगर बनाई गई है, जब हम उसको पहले विचार तो ये कर रहे हैं कि जैसी वो थी या वो हैं। दूसरी चीज है कि क्या वो किस तरीके से कही गई हैं, क्या उसके भाव हैं और कैसे उसको जो है वो आगे रचनाकार जो है उसको समझ रहा है, ठीक है। ये दूसरी समझ आती है तीसरी उस पर। और तीसरी चीज आती है कि और वे जैसी होनी चाहिए। अब मान लीजिए आपने एक फॉर एग्जाम्पल जैसे प्लेटो ने पलंग का उदाहरण दिया था, पहले पहले पलंग का उदाहरण है कि जैसा होता है पलंग वैसा ही बनाना है, ठीक है। दूसरी है कि क्या वो सही तरीके से हमें वैसे ही समझ आया कि क्या वो नट बोल्ट जो वैसे ही कसे गए हैं उसमें या कुछ और तो नहीं है, ठीक है। तीसरी है कि जैसी वो होनी चाहिए वैसी ही वो रखनी है, ठीक है। तो ये तीन चीजें जो हैं ये अनुकरण के लिए आवश्यक कौन मान रहे हैं यहाँ पर, अरस्तु ने माने हैं। कहां पर? 25वें अध्याय में।
अरस्तु के अनुसार अनुकरण जो है वो नकल मात्र नहीं है, बल्कि इसमें कवि की भावना और कल्पना का भी योगदान होगा। ये लाइन इंपॉर्टेंट है देखना, यहाँ पर ये प्लेटो से क्या हो जाते हैं, थोड़े से भिन्न हो जाते हैं। उसने तो बोल दिया कि अनुकरण तो वो नकल मात्र ही है, ठीक है, क्यों? क्योंकि जो है वो मूल से सत्य से तीन गुना दूर हो जाती है। लेकिन यहाँ पर जो प्लेटो है वो अरस्तु का मानना ये है कि वो कवि की जो सौंदर्यात्मकता है, यानी कि कवि का जो उस काम को करने के पीछे की जो उसकी सृजन शक्ति है, उसको कहीं ना कहीं पीछे छोड़ देता है और आगे निर्माण की जो बात करता है वो अरस्तु करता है। और यही इनसे थोड़ा सा डिफरेंस भी आ जाता है देखना यहाँ पर, क्योंकि नकल मात्र नहीं है बल्कि इसमें कवि की जो भावनाएं हैं और कल्पनाएं हैं वो भी रहती हैं, ठीक है। तो जब एक व्यक्ति अपने इंद्रिय पक्ष को ज्यादा महत्व देगा तभी तो नई चीज कोई बनेगी ना। तो इसने ये भी बोला कि हो सकता है अनुकरण जो है वो ठीक नहीं है, तो ऐसा भी तो हो सकता है कि मान लीजिए मैंने कोई चीज बनाई तो वो पहली चीज से अच्छी भी तो हो सकती है, जरूरी थोड़ी ना है कि पहली ही चीज सत्य थी, हो सकता है मैं बहुत ज्यादा करीब पहुंच जाऊं उस चीज के। ये मत किसका रहा, ये अरस्तु का रहा। और इसीलिए हम ये कहते हैं कि अरस्तु ने इसके, इसके सिद्धांत को नकारा नहीं बल्कि इसको एक नया अर्थ प्रदान किया। यही बात आगे लिखी भी गई है यहाँ पर देखना, ठीक है। अरस्तु के अनुसार अनुकरण क्या है, सृजनात्मक क्रिया है, यानी कि इससे नवनिर्माण होता है। हालांकि अनुकरण जो प्लेटो था उसके अनुसार क्या है, नवनिर्माण नहीं है, बल्कि वो तो उसको नकल मात्र ही मानता है और ये बोलता है कि वो सत्य से तिगुना है, ठीक है। तो अरस्तु ने बोला कि नहीं, अनुकरण जो है वो सृजनात्मक प्रक्रिया है। अरस्तु भावनात्मक और कल्पनामय अनुकरण को ही स्वीकार करते हैं। ये बोलता है कि उसमें हम उसके भावों को भी तो समझते हैं। अगर हम कविता के तौर पर देखें तो हम उसकी भावनाओं को समझते हैं, उसने किस तरीके से कल्पनाएं की हैं पहले रचनाकार ने, उनको भी हम समझते हैं और उन सबका ही हम अनुकरण करते हैं। तो ऐसे में हमारी सृजनशीलता, हमारी जो रचनाधर्मिता है वो भी आगे आती है, ठीक है। तो ये बात अरस्तु यहाँ पर कहते हैं। इसके बाद अरस्तु और क्या चीज कह रहे हैं, देखिए यहाँ पर ये बोलता है कि प्लेटो की तुलना चित्रकला से करते हैं। प्लेटो जो है वो कविता की तुलना किससे करते हैं, चित्रकला से करते हैं, जबकि अरस्तु ने कविता की तुलना संगीत से की है। ये बात भी महत्वपूर्ण है, इसे भी आप एक बार जरूर देखिएगा, ठीक है। तो अरस्तु किससे इसकी तुलना कर रहे हैं देखना, कविता की तुलना संगीत से करते हैं। और ये कह रहा है कि जो भाई संगीत है, ठीक है, उसमें क्या है, जिस तरीके से संगीत जो है वो आपका कल्पनाशील है या संवेदनशीलता उसमें रहती है, ठीक है, इसलिए ये बोल रहा है कि वो संगीत जो है वो ज्यादा उपयोगी है, है ना। तो ये चीज यहाँ पर आप इसके थोड़ी सी ध्यान में रख लेना, क्योंकि संगीत कला में क्या होता है, जो मनुष्य होता है उसके जो आंतरिक वासनाएं और जो वृत्तियां हैं और जो भावनाएं रहती हैं मनुष्य की, उनको जो है वो मूर्त किया जाता है किसमें, संगीत में। और वहां पर इसीलिए ही अरस्तु जो है वो संगीत कला को क्या मानता है, ज्यादा महत्व देता है चित्रकला की अपेक्षा। ठीक है, तो यहां पर भी आप ध्यान में रखें कि कविता की तुलना संगीत से करने वाले, हालांकि प्लेटो ने भी ये कहा था कि जो है संगीत को ज्यादा महत्व दिया जाना चाहिए, लेकिन अरस्तु ने इसकी तुलना ही संगीत से कर डाली। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और साथ ही साथ अरस्तु का ये मानना रहा कि संगीत जो है वो जो क्या रही, मनुष्य की आंतरिक जो भावनाएं हैं, जो वासनाएं हैं और जो वृत्तियां हैं, ठीक है, उनको जो है वो मूर्त विधान प्रदान करता है। ठीक है, तो ये चीज जरूरी है। ठीक, इसको आप याद रखिए। ओके, जबकि जो चित्रकला होती है देखना उसमें क्या है, चित्रकला में आप देखेंगे कि इसमें जो वस्तु जगत यानी कि जो वस्तु जगत की जो चीजें, वस्तु जगत की बात की थी ना प्लेटो ने, तो ये बोल रहा है कि इसमें जो वस्तु जगत की चीजें हैं उनको जो आपका उनके स्थूल रूप का ही अनुकरण किया जाता है। ठीक है, मतलब जैसा चित्र है सिर्फ उसका ही अनुकरण किया जाता है, चित्रकला ये है। समझ में आ रही बात? यानी कि मान लीजिए जैसे इसने आपकी ये चारपाई है ना, ठीक है, ये मान लीजिए चारपाई है, ओके, तो चित्रकला जो चित्रकला है वो क्या देखेगी, वो इस चारपाई को ही देखेगी, दैट्स इट, है ना। तो इसलिए इसने किससे, प्लेटो ने किससे, इस चित्र से ही इसका क्या किया, संबंध स्थापित किया या तुलना की साहित्य की भी। लेकिन दूसरी तरफ जो कविता की तुलना अरस्तु ने की वो संगीत से की। अब संगीत में क्या है, वो दिखाई तो नहीं दे रहा है, सुनाई दे रहा है, एक चीज है। दूसरा, उस संगीत के जरिए हमारे इमोशंस, हमारी भावनाएं, हमारे चित्तवृत्तियां जो हैं वो जो हैं वो क्या हो रही है, मूर्त हो रही हैं। तो यानी कि अरस्तु जो रहे इन्होंने कल्पना और भाव पक्ष यानी कि हमारे जो इमोशंस हैं, अनुभूतियां हैं, उनको भी इन्होंने साहित्य में रखा या काव्य के लिए रखा। इसीलिए यहां पर आपको ध्यान रख लेना है कि प्लेटो की कविता, प्लेटो जो है वो कविता की तुलना चित्रकला से करते हैं, इसलिए ये जो है भाव, जो मनुष्य की भावभूमि है वहां तक जो है वो पहुंच नहीं पा रही हैं, इन्होंने केवल एक पक्ष को ही लिया, जबकि अरस्तु ने संगीत के साथ जोड़ा। और संगीत जबकि वो कोई देखने की चीज तो नहीं है, है ना, वो अनुभव करने की ही चीज है, तो उसको आप ऐसे करके याद रखिए। यहां पर भी अनुकरण जो है वो आपका थोड़ा सा भिन्न हो जाएगा, ठीक है, इनके दोनों का। इसके बाद आगे क्या कहते हैं देखिए, अरस्तु के अनुसार कवि अपनी रचना में दृश्य जगत की वस्तुओं को जैसी वे हैं वैसे ही प्रस्तुत नहीं करता, या तो वह उन्हें बेहतर रूप में प्रस्तुत करता है या हीनतर रूप में। यानी कि अरस्तु क्या बोल रहा है कि कवि जो है अपनी रचना रचना में दृश्य जगत यानी कि जो दिखाई दे रही चीजें हैं उन वस्तुओं को जैसी हैं वैसे ही प्रस्तुत वो ठीक है नहीं करता है। ठीक है, मान लीजिए जैसे उसने बोला कि बड़े बड़े पहाड़ हैं ऐसे ऐसे, ठीक है, इसमें पेड़ पौधे लगे हुए हैं, है ना, इनकी प्राकृतिक सुंदरता है। हो सकता है कि एक जो रचनाकार हैं वो क्या कर रहा है, इस सुंदरता का बखान कर रहा है, हालांकि ये प्राकृतिक है, देखना ये क्या है आपका चरम सत्य है ना, जो प्रत्यय है, जो हमने पिछले कल प्लेटो के बारे में देखा था कि प्लेटो ने बोला कि जो विचार हैं वही सत्य है, है ना, कि ये पहाड़ वगैरह इत्यादि हैं वो सत्य हैं। इसके ऊपर बाद में रचनाकार जब जो आपका वस्तु जगत या कला जगत में ये आता है तो फिर वो कहीं ना कहीं सत्य से तीन गुना दूर ही रह जाएगा। लेकिन अरस्तु ये बोल रहा है कि ये जो पहाड़ इत्यादि हैं, हो सकता है इनकी प्राकृतिक सुंदरता को एक लेखक जो है वो वैसे प्रस्तुत नहीं करता, या तो वह उन्हें बेहतर रूप में प्रस्तुत कर सकता है या हीनतर रूप में प्रस्तुत कर सकता है, केवल वैसा ही वो इसको नहीं रखता, है ना। ये चीज यहाँ पर अरस्तु मानते हैं और ये काफी हद तक सही है और आज भी अरस्तु को इस संदर्भ में प्रासंगिक माना जाता है। ठीक है, ये चीज आप यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। तो इसने बोला कि अनुकरण ठीक है, हो सकता है वो अच्छा भी होगा, हो सकता है वो बुरा भी होगा, तो इसलिए उसमें कोई बुराई नहीं है, है ना। इससे ही हम कुछ ना कुछ चीजें जो है वो सीखेंगे। अरस्तु के अनुसार अनुकरण मात्र आकृति और स्वर का नहीं किया जाता, बल्कि वह आंतरिक भावों और वृत्तियों का भी होता है। यहां पर इसने स्पष्ट कर दी एक और बात, देखिए इस लाइन को लिख के कि इसके अनुसार अनुकरण क्या है, केवल और केवल आकृति और स्वर नहीं है कि जो आपको सुनाई दे रहा है, स्वर का मतलब ये हुआ, और आकृति यानी कि जो आपको दिखाई दे रहा है, जो दृश्य जगत है, ठीक है, वो ही नहीं है अनुकरण, है ना, बल्कि हमारे जो अंतर्मन के भाव हैं, है ना, उनकी वृत्तियों को भी क्या किया जाता है, अनुकृत किया जाता है कि जिस भाव से वो पहली रचना रखी गई है उसी भाव को जो है एक रचनाकार, एक जो अगला जो अनुकरण करने वाला उसको सीख, मतलब उस पर रचना करने की कोशिश करता है, तो उसके भी तो इमोशंस और भाव इत्यादि उसमें जो है उसकी वृत्तियां जो है वो रहती हैं। ठीक है, ये बात याद रख लेना। अनुकरण के संबंध में अरस्तु का दृष्टिकोण प्लेटो की तरह नैतिक ना होकर सौंदर्य शास्त्रीय था। ये बात इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान रखना, और यही अंतर जो है इन दोनों में ही रह जाएगा। और यहां पर मैं समझता हूं आपका प्लेटो और जो अरस्तु को लेकर के जो काव्य के अंतर की बात आती है, अनुकरण सिद्धांत को लेकर के, वो लगभग लगभग आपको अब थोड़ा सा क्लियर हो गया होगा। बात समझ में आ गई यहां पर? ये बात समझ में आ गई इसमें? हम्म, शमी, ओके, सोहन कह रहे हैं जी। चलिए ठीक है, ज्यादा मुश्किल नहीं है। मुश्किल ये तब तक है देखना जब तक आप इसको पढ़ेंगे नहीं और जब तक आप इसको आसानी से समझेंगे नहीं। ठीक है, एक बार पढ़ने से आपको नहीं आएगा, दो तीन बार इसको देखिए, फिर से देखिए। अब किसी भी दूसरी बुक से भी आप देख सकते हैं, कहीं से भी आपको मिलता है तो उसको एक बार ग्रहण कीजिए, डेफिनेटली जो है आपको ये ठीक लगेगा। ठीक है, इसके बाद देखिए आगे आ, दूसरा जो इनका सिद्धांत आता है ये है त्रासदी का सिद्धांत।
अब त्रासदी यानी कि ट्रेजेडी, सिंपल सा मतलब है यहाँ पर देखना, अंग्रेजी के ट्रेजेडी का हिंदी रूपांतरण है। ट्रेजेडी कब होती है? जैसे आपके साथ कोई सामान्य जीवन आप जी रहे हैं, कुछ अजीब अजीबोगरीब घटना घट जाती है तो अपने आप में हम उस घटना को नाम दे देते हैं ट्रेजेडी, ठीक है। और इसी ट्रेजेडी के ऊपर यूनानी साहित्य में क्या है, एक महत्वपूर्ण विधा ही बनाया गया इसको, ठीक है। ये यूनानी साहित्य की एक महत्वपूर्ण विधा है। इसका विवेचन पश्चिम में सबसे पहले कहां पर हुआ? यूनान में ही हुआ था। और ट्रेजेडी के संदर्भ में अगर आपको ऐसा प्रश्न पूछे कि कब जो है इसे विधा के तौर पर हम देखते हैं, पांचवी जो शती के आसपास, ठीक है। ये बात भी आप यहाँ पर इससे याद रखना चाहें तो रख सकते हैं। ओके, अ, मतलब पांचवी शती के आसपास जो है वो त्रासदी जो है वो और ज्यादा क्या रही, पूरे परिपक्वता के साथ जो है वो इस विधा में रचनाएं होने लगी। इसका आरंभ जो है, जो मदिरा व उल्लास के देवता, इसको आप बोल्ड भी कर सकते हैं देखना, दियोनिसियस, ठीक है, इसके सम्मान में होने वाले समारोह से होता है, ठीक है, कि भाई ये जो त्रासदी है इसकी शुरुआत कहां से हुई, जो इसका आरंभ जो माना जाता है, जो मदिरा और उल्लास के जो देवता रहे हैं दियोनिसियस, ठीक है, इसके सम्मान में होने वाला जो समारोह होता रहा रहा यूनान में आपका, वहां से ही इसकी शुरुआत हुई। अरस्तु ने सबसे विस्तृत विवेचन त्रासदी का ही किया है। ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। आपको लग रहा होगा कि अरस्तु ने अनुकरण सिद्धांत जो है वो ज्यादा दिया, लेकिन नहीं, अरस्तु ने अनुकरण से ज्यादा त्रासदी का विवेचन किया है। ये बात यहां पर आपको ध्यान में रख लेनी है। छठे से लेकर के 19वें अध्याय तक इसने क्या किया, इसने त्रासदी का ही विवेचन किया है। यहां से आपकी ये बात जो है वो स्पष्ट हो जाएगी। हालांकि 25वें अध्याय को लेकर के जो जो पोइटिक्स की बात रही है देखना, वो तो ठीक है, लेकिन अधिकतर जो बात हुई वो त्रासदी की ही हुई है। त्रासदी की मुख्य विशेषताएं क्या-क्या होती हैं, इन्हें एक बार आप जरूर देखिए। इसमें क्या है, सबसे पहले कार्य व्यापार का अनुकरण। तो यहां पर यह बोल रहा है कि इसमें भी त्रासदी के संदर्भ में भी इन्होंने क्या बात की है कि जो त्रासदी है वो कार्य की ही अनुकृति है, यानी कि आप किसी भी काम इत्यादि को कर रहे हैं उसके अनुकरण को ही हम क्या कहेंगे, त्रासदी कहेंगे। इसकी भाषा लय, सामंजस्य, गीत से बनती है, ठीक है। तो ये बात भी आप यहाँ पर याद रखें कि जैसे ही आपका कोई दुखांतक है, ट्रेजेडी का मतलब दुखांत नाटक भी आता है देखना इसी में ही, ठीक है, उसमें क्या रहेगा, उसमें लय, सामंजस्य और गीत, ये जो सारी चीजें हैं ये इसमें रहेंगी। सामंजस्य क्या मतलब समस्त घटनाओं में, तभी वो त्रासदी जो है वो त्रासदी रहेगी। आप देखते हैं जैसे दुखांत नाटक होता है ना, इसमें कई बार गीतों के जरिए जो है बताया गया है। फॉर एग्जाम्पल आप भारत दुर्दशा को ले सकते हैं, ठीक है, तो उसमें भारत के साथ मतलब एक तरीके ट्रेजेडी हो रही है ना, ठीक है, भ्रष्टाचार है, निद्रा है, आलस है, द्वेष है, कलह है, ऐसी चीजें हैं, ठीक है। तो उसमें आप देखते हैं बीच बीच में क्या रहे हैं, गीत भी हो रहे हैं, ठीक है, इनको आप देखेंगे। कार्य व्यापार गंभीर होता है इसमें, ठीक है, पूर्ण और विस्तृत होता है, ठीक है, तभी तो वो आपके सामने एक ट्रेजेडी के तौर पर पेश होगी। कार्य व्यापार अभिनय द्वारा प्रस्तुत होता है, यानी कि इसमें क्या है, नाटक भी रहेगा, तभी तो दुखांतक क्या है, नाटक की ही एक विधा है, ठीक है। और वर्णन द्वारा नहीं। तो यहाँ पर ये बोला है कि जो दुखांतक है यानी कि जो ट्रेजेडी है, इसमें जो है आपका कार्य व्यापार, यानी कार्य व्यापार होता है मतलब कि आपका जो हर कोई चीज जो चल रही है, ठीक है, वो कैसे काम, मतलब कोई भी आप रचना रच रहे हैं उसका कार्य व्यापार कैसे है। जैसे नाटक में आप पुरानी क्लासेस के अगर स्टूडेंट होते हैं तो शायद उन्होंने ये चीजें पहले ऑलरेडी देख ली हैं, ठीक है, कि जो आपका आपका नाटक रहता है उसमें जो कार्यावस्थाएं हैं कि किस तरीके से आपका जो नाटक है वो आगे आगे चलेगा, किन किन अवस्थाओं से। तो यहाँ पर यही चीज आती है कि कार्य व्यापार का मतलब वही है, ठीक है। कार्य व्यापार अभिनय द्वारा क्या होता है, वो प्रस्तुत होता है, वर्णन द्वारा इसमें नहीं होता है, इसमें कोई वर्णन नहीं करेगा, हाँ उसमें पूरा का पूरा एक्ट इत्यादि जो है वो चलता रहेगा। कार्य व्यापार करुणा और भय को उद्बुद्ध कर, यानी कि इसमें क्या है, करुणा और भय दोनों ही चीजें रहती है देखना, और इन करुणा और भय के भय को उद्बुद्ध करना है ना, और इन भावों का शुद्धिकरण करना ही विरेचन है। यही बात यहाँ पर इन्होंने त्रासदी में भी बताई थी, जो पांचवें नंबर पर आएगा। और इस तरीके से आप यहाँ पर याद रखिएगा कि करुणा और जो भय है, ठीक है, उसके उद्वेग के द्वारा क्या हो जाता है, हमारे जो मनोविकार हैं उनका जो शुद्धिकरण है वो त्रासदी का कार्य ही होता है। ये चीज भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो त्रासदी की कितनी विशेषताएं हैं, मुख्य रूप से ये पांच विशेषताएं हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अनुकरण में क्या था, अनुकरण में सिंपल सी चीज थी कि उसमें आप किसी वस्तु का ही अनुकरण नहीं करते, बल्कि उस वस्तु के सौंदर्यात्मकता को भी लेते हैं, उस वस्तु की भावनात्मकता को भी लेते हैं, है ना, वो सारी चीजें लेते हैं, ठीक है, यानी कि उसके आंतरिक भाव को भी समझने का प्रयास करते हैं। लेकिन अब त्रासदी है, त्रासदी से आपको याद रख लेना है कि ये एक विधा के तौर पर आती है। ये विधा कैसी है, जिसे हम दुखांत विधा भी कहते हैं, यानी कि इसको आप दुखांतक के नाम से भी जानते हैं। देखना, ये चीज आप ध्यान में रखिएगा। एंड साथ ही साथ आपको इसमें ये याद रख लेना है कि इसकी जो विशेषताएं हैं, जो कार्य व्यापार के अनुकरण से लेकर के हमारे कार्य व्यापार में करुणा और भय के उद्बोधन तक की चीजें आती हैं, ठीक है। इसके बाद आगे क्या आता है इसमें देखिए, त्रासदी के कितने तत्व हैं, छह तत्व हैं। ये आपको प्रीवियस ईयर पेपर में पूछे गए थे। मैंने डॉक्टर भगीरथ मिश्र के आधार पर रखे हैं। आई थिंक मुझे ऐसा लगता है कि शायद इसको क्रमानुसार लगाने के लिए पूछा गया था इन तत्वों को। तो अगर तो ये क्रमानुसार लगाने के लिए पूछे गए थे तो डॉक्टर भगीरथ मिश्र की मिश्र की पुस्तक में इस तरीके से दिए हैं। अगर आप जो है किसी दूसरी बुक में देखेंगे, जैसे पांडे वाली बुक में भी अलग से दिए हुए हैं ये, और जो आपका दृष्टि की बुक है उसमें थोड़े से ये क्रम अलग से दिया रहेगा। अब जो पिछला पेपर अगर आपने देखा है तो उसमें जो क्रम था उसको एक बार जरूर देखना, आप जो है जिसमें जो क्रम उसमें सही दिया था उसी क्रम को आपने ठीक करना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या रहेगा त्रासदी के लिए, या यूं कहें कि त्रासदी में जो पहला तत्व माना जाता है वो है कथानक, यानी कि प्लॉट।
कथानक से आप क्या समझते हैं? इसका अर्थ है त्रासदी की विषय वस्तु या घटना विन्यास, कि भाई उसमें क्या क्या मूल विषय वस्तु जो है वो रहेगी या घटना विन्यास क्या रहा, कथा वस्तु ही आपका कथानक है। अरस्तु ने त्रासदी में सबसे अधिक महत्व जो है वो इसी तत्व को ही दिया है, इसे वे त्रासदी की आत्मा मानते थे। ये बात बहुत महत्वपूर्ण है, इसे आप एक बार जरूर याद रखें कि अरस्तु के अनुसार त्रासदी की आत्मा किस तत्व को माना जाता है, तो ये कथानक को ही माना जाएगा कि कोई एक स्टोरी रहेगी ना, तभी तो उसी का ही तो क्या रहेगा आपका आगे त्रासदी के साथ संबंध रहेगा। दूसरे नंबर पर आते हैं चरित्र। तो अब नाटक को रचने के लिए आपको कैरेक्टर्स की आवश्यकता भी पड़ेगी। त्रासदी में नायक का पतन आवश्यक है, तो नायक का होना जरूरी है, है ना। तो पतन ही इसमें जरूरी है कैरेक्टर का देखना, तभी वो त्रासदी है। ये पतन निर्णयात्मक भूल के कारण होना चाहिए। निर्णयात्मक भूल यानी कि कोई ऐसा काम है जिसको करना था उसको हमने नहीं किया, उसको हम भूल चुके हैं, जिसके कारण जो है ट्रेजेडी होगी, त्रासदी होती है। और इसे अरस्तु ने क्या कहा? हेमर्सिया। इस हेमर्सिया को आपने इन्वर्टेड कोमा में डाल देना है या बोल्ड करके लिखना है कि अरस्तु के अनुसार हेमर्सिया क्या है, यानी कि एक कलाकार, एक आपका जो नायक है उसका पतन निर्णयात्मक भूल के कारण जब होता है तो उसे ही हेमर्सिया कहते हैं। ये चीज आप यहाँ पर ध्यान में रखिए। ये किसके अंतर्गत आएगा? ये कैरेक्टर के अंतर्गत आता है। ये भी महत्वपूर्ण चीज है, इसे आप एक बार जरूर देखिए। ओके, इसके अलावा यहाँ पर तीसरे नंबर पर आता है पदविन्यास यानी कि भाषा शैली। तो भाषा शैली तो आप लोग देखते ही हैं, ठीक है, कि भाषा तो रहेगी रहेगी, है ना, तभी तो चीजें समझ आएंगी उसके जरिए, ऐसे पता नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है, है ना। फिर उसके बाद चौथे नंबर पर आता है विचार यानी कि थॉट। अरस्तु के अनुसार त्रासदी का जन्म विचारों के गर्भ से ही होता है। ये चीज भी आप याद रखिए। हो सकता है ये वाला प्रश्न भी आपको सीधा सा प्रश्न पूछा जाए कि विचार क्या है, कि एक कथानक है, एक कथा वस्तु है, उसमें विचार भी है, उसकी भाषा शैली भी है, उसके लिए कैरेक्टर भी की जरूरत भी पड़ेगी। फिर दृश्य विधान, इसको स्पेक्टेकल भी कहते हैं, इसका संबंध अभिनय और अभिनेता से होता है, यानी कि ये आपका कार्यकारी तत्व है, ठीक है। ये भी आपको ध्यान रख लेना है कि दृश्य विधान क्या है, जो आपका त्रासदी का एक और महत्वपूर्ण तत्व रहेगा। तो दृश्य की आवश्यकता तो पड़ेगी पड़ेगी ना, कि मतलब इसका संबंध किससे है, अभिनय और अभिनेता से है। फिर आता है लास्ट में संगीत, जिसको मेलोडी के नाम से भी जानते देखना। अरस्तु के अनुसार भावों की अभिव्यक्ति का सटीक और ताकतवर माध्यम जो है यही गीत ही है। तो ट्रेजेडी में संगीत, मेलोडी का होना बहुत जरूरी है। ये इसके छह तत्व हैं, इन्हें आप एक बार जरूर देखिएगा कि कौन-कौन से इसमें रहेंगे। तो एक बार आपने देख लेना। वैसे तो मैंने आपको जो ऑथेंटिक बुक है उससे ही आपको बताया है कि ये इसी क्रम में रखे गए हुए हैं, अगर क्रमानुसार आपको पूछे तो। वैसे तो क्रम, मेरे हिसाब से क्रमानुसार नहीं पूछे थे, इसमें ये पूछा था शायद कि इनमें से कौन-कौन सी चीजें जो है वो त्रासदी के अंतर्गत आती हैं या दुखांत, दुखांतक में कौन-कौन सी चीजें आती हैं, यानी कि ट्रेजेडी, ट्रेजेडी को ही दुखांतक बोला गया है ना। तो ये बात आप ध्यान रखना, इसके जो छह अंग यही हैं, इन्हें आप एक बार जरूर देखिए, इसके बाहर आपको जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, इसको आप देखना।
ओके, तो ये हो गया आपके त्रासदी में कौन कौन सी चीजें हैं, ये छह चीजें रहेंगी। इसके बाद आता है देखिए आगे त्रासदी के संगठन पर आश्रित अंग, यानी कि जो त्रासदी का जो संगठन है, ठीक है, उस पर आश्रित कितने अंग रहते हैं, तो चार अंग रहते हैं। ये वाला प्रश्न भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो त्रासदी में क्या क्या चीजें रहेंगी? सबसे पहले होता है प्रस्तावना। पहले पहल क्या है? प्रस्तावना इसका पहला अंग है। प्रस्तावना में क्या आता है? त्रासदी का वह भाग, यानी कि दुखांतक या दुखांत नाटक का वो भाग जो गायक वृंद के पूर्व गान से पहले रहता है। अब वृंद गान क्या होता है, ये यहाँ पर लास्ट में लिखा है तो इसको छोड़ दीजिए, अभी आप सिंपली वृंद गान याद रखिए। यानी कि ऐसा भाग जो गायक वृंद के पूर्व गान से पहले रहता है और त्रासदी की कथा वस्तु के लिए भूमिका प्रस्तुत करता है। यानी कि सिंपल सा मतलब ये है कि प्रस्तावना आपके दुखांतक में, यानी कि ट्रेजेडी में, यानी कि त्रासदी में पहले पहल रहती है। तो प्रस्तावना तो पहले पहले आती है ना, तो ये क्या करेगी, कथा वस्तु के लिए भूमिका तैयार करती है कि भाई ऐसे क्या, जैसे रीजन आप कह सकते हैं कि ऐसे कौन से रीजन रहे कि दुखांत दुखद अंत हुआ, ठीक है। तो ये क्या रहेगा, ये भूमिका प्रदान करेगा। फिर दूसरे नंबर पर आता है उपाख्यान, जो दूसरा अंग है इसका। वह समग्र अंश जो वृंद गानों के बीच विद्यमान रहता है। जैसे साथ साथ में आपके गीत भी चल रहे हैं देखना, जिन्हें वृंद गान कहते हैं, और यहाँ पर उपाख्यान है जो वृंद गानों के बीच में विद्यमान रहता है। जो भी छोटे मोटे दृश्य आ रहे हैं देखना, जैसे भारत दूरदर्शन में आपने देखा ना कि छोटे छोटे जो दृश्य बीच बीच में आ रहे होते हैं और साथ साथ में बीच में गीत भी चलते रहे हैं। यह वर्तमान के अंक का समानार्थी है, यानी कि आज के समय में जो अंक है नाटक में क्या आते हैं, अंक आते हैं ना आपका, पहला अंक, दूसरा अंक, तीसरा अंक, ठीक है। तो बीच बीच में क्या है, गीत भी आते रहेंगे और फिर गीतों के साथ ही उसका समापन भी होगा। तो यहीं पर आपका जो उपाख्यान है ये दूसरे नंबर पर आएगा कि वर्तमान में जो अंक है वही उसी का ही समानार्थी जो है वो उपाख्यान को माना जाता है। तो हो सकता है ये चीज भी आपको पूछी जाए कि त्रासदी के संगठन पर आश्रित अंग में वर्तमान के अंक का समानार्थी किसे माना जाता है, तो आपको याद रख लेना है ये उपाख्यान को ही माना जाता है, यानी कि वृंद गानों के बीच जो विद्यमान रहे पूरा का पूरा अंश वही आपका उपाख्यान है। तीसरे नंबर पर आता है उपसंहार। उपसंहार में क्या चीज आएगी, त्रासदी का ऐसा अंश जिसके बाद कोई वृंदगान नहीं होता, यानी कि अंतिम गान है उसके बाद कोई भी गान नहीं है, यहां पर आपका क्या हो जाएगा, उपसंहार हो जाएगा। इसे यूरोपीय नाटकों में अंतिम घटना या कैटास्ट्रोफी कहा गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है देखना कैटास्ट्रोफी, इसको आपने याद रख लेना है। नाटक का ऐसा अंश जिसके बाद कोई भी गान नहीं होता उसे ही हम कैटास्ट्रोफी कहते हैं। किसमें, यूरोपीय नाटकों में। तो नाटक से संबंधित है त्रासदी, यानी कि त्रासदी में आपका दुखांत नाटक रहेगा और ये अरस्तु ने ही इसे क्या कहा, दुखांतक कहा है।
ठीक है, तो ये बात आप यहाँ पर एक बार जरूर देखिए। ठीक हो गया। लास्ट नंबर पर आता है आपका कौन सा, वृंदगान। इसमें अनेक गायक नाचते हुए आते थे और त्रासदी की घटनाओं की भावनात्मक समीक्षा करते थे। ठीक है, तो आपने देखा भी होगा ना, अगर किसी के साथ कोई त्रासदी हो जाती है, घटना घट जाती है, तो लोग क्या है, भावुक होते हैं। सारे ही लोग जो है वो रो रो कर चिल्ला चिल्ला कर जो है वो भावनात्मक जो उसकी समीक्षा करते हैं कि ऐसा था, वो वैसा था, फलाना था, ठीक है, ये चीज ऐसी होती थी, है ना। तो ये चीज ही क्या है आपका वृंदगान है। तो बीच बीच में क्या होगा, इसमें वृंदगान रहेगा और साथ ही साथ आपके उपसंहार, उपाख्यान और प्रस्तावना रहेगी। तो ये चार अंग जो है वो दुखांतक में आपको याद रखने हैं। बात समझ में आ गई यहाँ पर। तो ये था आपका त्रासदी का सिद्धांत। धीरे धीरे कम हो रहे हैं, आई थिंक अब मुहूर्त निकला जा रहा है रक्षाबंधन का, है ना, ऐसा लग रहा है मुझे, ऐसा है। शाम सात से नौ को मुहूर्त था ना, यही बात थी। यस धीरज। चलिए तो यहाँ पर हम इसको देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब इस त्रासदी के संदर्भ में अरस्तु के कुछ कथन हैं, इनको भी देख लीजिए। ये आपने खुद से भी पढ़ लेने हैं। कथन से संबंधित आपको कोई ज्यादा प्रश्न जो है यहाँ पर मतलब वैसे रखा जा सकता है, तो आपको कथन ही याद रखना है और कुछ भी इसमें याद रखने की जरूरत नहीं है। दुखांत क्या है? ऐसे कार्य व्यापार का अनुकरण है जो करुणा और भय को उद्बुद्ध कर इन भावों का उचित विरेचन करें। तो ये बोल रहा है कि दुखांत भले ही जो पहले अगर प्लेटो होते तो वो बोलते कि इससे मनुष्य को जो है बुरा असर पड़ रहा है, तो इसलिए दुखांत जरूरी नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो अरस्तु था इसने बोला कि ये करुणा और भय, कि दुख में करुणा भी तो होती है ना, और भय भी लगता है कि कैसे इतनी बड़ी ट्रेजेडी होगी भाई, ठीक है। तो करुणा और भय को क्या है, एक साथ जो उद्बुद्ध करके, यानी उद्बुद्ध करने का मतलब एक, एक साथ उठा के इन भावों को उचित तरीके से विरेचित किया जाता है, ठीक है। मान लीजिए जैसे आपका दुखांत नाटक है, उसके जरिए समाज को एक सही मैसेज भी तो देना होता है ना। तो यही चीज ये कह रहा है कि उससे जरूरी नहीं है कि हमारे ऊपर बुरा ही असर पड़ रहा है, लेकिन वो कुछ समय के लिए रहता है, बाकी मूल काम जो है उसका क्या है, मूल काम उसका कहीं ना कहीं शुद्ध करना ही है हमारे भावों को, यानी कि हमारे विचारों को। जिस तरीके से आगे ये विरेचन में पढ़ेंगे आप कि अरस्तु ये कहते हैं कि जैसे शरीर की शुद्धिकरण के लिए हमें कई बार क्या है जो कड़वी दवाई भी खानी पड़ती है तभी हम ठीक होते हैं। ऐसा नहीं हम बोलते कि ये कड़वी है, ये समाज के लिए उपयोगी नहीं है, ठीक है। तो जब जब हमें उसकी आवश्यकता पड़ेगी तब हम उसको लेते हैं, जब नहीं ले मतलब जब नहीं आवश्यकता तो नहीं लेंगे। तो सिंपल सी मतलब यही है यहाँ पर इसके कहने का मतलब। तो आपको सिंपली याद रख लेना, देखिए करुणा और भय को उद्बुद्ध कर भावों का उचित विरेचन किसने माना, तो आपको याद रख लेना है कि ये अरस्तु ने ही कहा और त्रासदी के संदर्भ में ही इन्होंने ये बात कही थी। त्रासदी में ही क्या है, करुणा और भय जो है वो उद्बुद्ध होते हैं, ये बात आपको याद रखनी है। आगे देखते हैं इसका विरेचन सिद्धांत।
विरेचन सिद्धांत के बारे में कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट या ज्यादा ऐसी लंबी विस्तार से बात इसने नहीं की है। अरस्तु ने विरेचन शब्द का प्रयोग अपने ग्रंथ पोइटिक्स के छठे अध्याय के आरंभ में त्रासदी की परिभाषा देते हुए किया, लेकिन व्याख्या इस ग्रंथ में नहीं की। ये बात महत्वपूर्ण है देखना, इसको याद रखिए। विचार करने के लिए अगर लाइन पूछे तो आपको ऐसे ही इसके ऊपर देखना है ध्यान से, ठीक है। अरस्तु ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ राजनीति के भाग आठ अध्याय सात में संगीत के अध्ययन के तीन उद्देश्य बताए हैं, शिक्षा के लिए, विरेचन यानी कि शुद्धि के लिए और बौद्धिक आनंद के लिए। तो यहीं पर ही इसने क्या किया, इसकी बात की है, ठीक है। तो संगीत के अध्ययन के तीन उद्देश्य बताए इसने, देखना कि संगीत से हमें शिक्षा भी मिलती है, शुद्ध विरेचन शुद्धि के लिए भी, और बौद्धिक आनंद भी हमें संगीत से ही मिलता है, और शुद्धिकरण की बात भी इससे ही होती है विरेचन की, ठीक है। अब विरेचन के लिए मूल शब्द है कैथार्सिस, ठीक है। कैथार्सिस जो है इसका क्या है, मूल शब्द है। हिंदी में इसका अनुवाद रेचन, विरेचन तथा परिष्करण शब्दों द्वारा किया गया, लेकिन इसमें विरेचन ही सर्वाधिक प्रचलित है, जो चिकित्सा संबंधी शब्द है। अब आई बात देखिए कि प्लेटो जो है वो अपने पिता के से इनसे पिता से ये प्रभावित रहे, ठीक है। चिकित्सा विज्ञान जो है वो इन्होंने, जीव विज्ञान इत्यादि जो है वो इन्होंने किशोरावस्था तक ही जो है सारा कुछ सीख लिया था, ठीक है। तो यही चीज यहाँ पर लिखी गई है देखना लास्ट में कि जिस प्रकार शारीरिक स्वास्थ्य के लिए मल का निष्कासन और शोधन आवश्यक है, उसी प्रकार मानसिक स्वास्थ्य के लिए कह रहा है कि मनोमल, कि मन में जो मल है वो क्या है, जैसे ईर्ष्या है, द्वेष है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, इन सब चीजों का शोधन आवश्यक हो जाता है। यही कहने का मतलब है कि विरेचन है, ठीक है। यहां पर आपने ज्यादा कुछ खास याद रखने की जरूरत नहीं है आपको देखना, इसमें सिंपली आप इतना याद रखिए कि ये जो विरेचन शब्द है आयुर्वेद शास्त्र से संबंधित यानी कि चिकित्सा शास्त्र से संबंधित माना जाता है। जिस प्रकार से मतलब आयुर्वेद के अनुसार जो है जो विरेचन है या आपका मल निष्कासन ऐसी विधि है जिसके द्वारा जो है हम मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो आपका अपना शरीर है उसको सही रखते हैं, ठीक है। यही बात यहाँ पर काव्य में भी बताई गई है कि काव्य के लिए भी विरेचन जो है वो आवश्यक है, ठीक है। भावों का जो शुद्धिकरण जो है वो आवश्यक है, ये बात यहाँ पर इसके जरिए ये कहने की बात कर रहे हैं। और इसमें कोई खास चीज आपको नहीं है देखना, ठीक है। जैसे प्लेटो के ऊपर अगर हम बात करते हैं कि प्लेटो ने भी बोला था कि जो आपका अरस्तु था देखना, उसने प्लेटो के इस बात का खंडन किया था कि जो आवेश युक्त जो चीजें रहती हैं, जो हमारी वासनाएं हैं, है ना, इनको जो जागृत करती हैं कभी-कभी चीजें, वो क्या रहती हैं, असामाजिक होती हैं, ठीक है। और कई बार लोग जो है उससे गलत उत्तेजना इत्यादि जो चीजें हैं इनसे भर जाता है। लेकिन अरस्तु क्या बोलता है कि वो इसके उल्टा कहता है कि जिस प्रकार शरीर में कई बार क्या हो जाता है कि विकार को हम कैसे दूर करते हैं, रेचक पदार्थों के द्वारा दूर करते हैं। ये रेचक पदार्थों के द्वारा का मतलब हुआ कि ऐसे पदार्थ जो अमूमन हमारे लिए सही नहीं है, लेकिन अगर हमारे हमारे मन में या हमारे शरीर को कुछ ऐसी बीमारी या कुछ और चीज हो जाए तो हम क्या करते हैं, उन रेचक पदार्थों को खाकर ही उसे निकाल देते हैं और बाद में हमारा जो जो स्वास्थ्य है वो क्या हो जाता है, सही हो जाता है। उसी प्रकार ही इसमें ये क्या बोल रहा है देखना कि जो भय, करुणा, त्रास, क्रोध जितनी भी चीजें हैं ये ये सारी चीजें जब अत्यधिक हो जाती हैं, है ना, नाटक में, तो उससे भी कहीं ना कहीं क्या होता है कि हमारे अंतर्मन के जो भाव हैं सब के सब उद्वेलित होते हैं और उसका कहीं ना कहीं हमारा भावों का भी एक तरीके से क्या हो जाता है, शुद्धिकरण हो जाता है। तभी आप देखते हैं कि अगर आप किसी नाटक में क्या देखते हैं, किसी की मृत्यु देखते हैं ना, तो अगर हम एक पक्ष देखें कि मृत्यु सही नहीं है, लेकिन अगर हम देखें कि अगर समाज के कल्याण के लिए कोई चीज सही है तो हम उस चीज को जरूर करते हैं। यही चीज यहाँ पर बताई गई है, ठीक है, कि विरेचन भी ठीक वैसे ही है कि जब हमारे जिस प्रकार शारीरिक स्वास्थ्य के लिए जो है वो मल निष्कासन जरूरी है, इसी तरीके से मनोमल यानी कि हमारे जो मन में जो विकार हैं इनको जो है वो नाटक इत्यादि के जरिए ही जो है वो दूर हम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज आप यहाँ पर याद रखिएगा। ओके, तो विरेचन से संबंधित कोई खास प्रश्न आपको नहीं बनेगा, आपको सिंपली इतना ही याद रख लेना है, कैथार्सिस शब्द का ये अनुवाद है, चिकित्सा शास्त्र से संबंधित ये शब्द है, है ना, इसका मतलब है भावों का शुद्धिकरण, ठीक है। तो ये बात आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। ओके, इसके अलावा यहाँ पर अरस्तु के काव्य की कुछ विशेषताएं हैं, इनको याद रखिए। तीन महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं देखना। अरस्तु के अनुसार दर्शन, इतिहास, राजनीति, आचार शास्त्र आदि की भांति साहित्य भी एक गंभीर चिंतन का विषय है। तो सही बात है ये, और आज भी इस विषय को प्रासंगिक माना गया है। और साहित्य आप देखते हैं, चाहे वो किसी भी भाषा में हो, साहित्य का अपना महत्व है, ठीक है। यूनानी साहित्यकों, यूनानी साहित्यकार, साहित्यिकों को ऐसा होना था, यूनानी साहित्य को लक्ष्य में रखकर कई ऐसी स्थापनाएं की जो विश्व स्तरीय हैं। अनुकरण और विरेचन सिद्धांतों की अरस्तु ने जो व्याख्या की वो सार्वदेशिक और सार्वकालिक है, ये भी एक महत्वपूर्ण विशेषता है इनकी। इन्होंने प्रथम बार काव्य वस्तु के साथ उसके रूप पक्ष और शिल्प पर गंभीरता से विचार किया, ये भी आज प्रासंगिक है, यानी कि इसने कला पक्ष को भी ज्यादा महत्व दिया था। इसी वजह से ये प्लेटो से थोड़ा सा भिन्न रहे, क्योंकि प्लेटो जो है वो कलावादी नहीं थे। हालांकि ये भी पूर्णतः आप कह सकते हैं कि कलावादी नहीं थे, कलात्मकता की बात इन्होंने नहीं की, लेकिन थोड़ा सा नए अर्थ में इन्होंने जो है वो उपयोगितावादिता को रखा, इसलिए आप यहाँ पर इसको थोड़ा जरूर याद रखें, ठीक है। तो ये तीन विशेषताएं होगी। इसके बाद हम आगे क्या देखेंगे, इसके संबंध में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य क्या-क्या बचते हैं, इन्हें भी एक बार आपको जरूर देखना है। अरस्तु ने काव्य वस्तु के साथ साथ काव्य रूप पक्ष तथा शिल्प पक्ष पर भी विचार किया। ये बात तो हमने अभी पीछे लास्ट में देखी ही, जो इसकी महत्वपूर्ण विशेषता भी रही, ठीक है। रूप यानी कि जो दृश्य जगत की बात के साथ साथ इसने शिल्प पक्ष कि भाई उसको कैसे प्रेजेंट करना है, इस पर भी इसने विचार किया। काव्य के लिए छंद को अनिवार्य नहीं मानते, तो काव्य के लिए इसने यहाँ पर लिए शब्द बीच में ऐड करना है आपको कि काव्य के लिए छंद को ये आवश्यक नहीं मानते थे। ये भी इनकी एक महत्वपूर्ण बात है, इसको आप जरूर देखिए, ऐसी चीजें जरूर आ सकती हैं कि काव्य के संदर्भ में अरस्तु के जो मत थे वो क्या-क्या रहे हैं। ठीक है, इसको याद रख लेना। इस संदर्भ में इन्होंने जो होमर और एम्पीडोकिल्स रहे हैं, एम्पीडोकिल्स वही थे जिन्हें वक्तृत्व कला का जनक माना जाता है पश्चिम में, वो भी आप याद रखना चाहें तो रख सकते हैं, लेकिन इतना जरूरी वो नहीं है। ठीक है, तो काव्य में छंद को ये अनिवार्य नहीं मानते थे, जो बात किसने कही, एम्पीडोकिल्स और होमर ने पहले कही थी। ठीक है, अरस्तु प्रथम काव्यशास्त्री थे जिन्होंने उपयोगी कला और ललित कला का भेद स्पष्ट किया। तो इन्होंने बोला कि कलाएं भी दो प्रकार की हैं, एक उपयोगी कला है, एक ललित कला। ललित कला मतलब हमारे मन को आह्लादित करने वाली जो कला है। ठीक है, इन दोनों में इसने भेद किया है। ललित कला की स्वायत्तता की घोषणा भी इसने की, यानी कि जो मधुर कला है उसको इसने स्वतंत्र करने की बात भी कही है। ये बात भी आप ध्यान में रखिए, ये भी एक महत्वपूर्ण पहलू इसके इसका रहेगा। अनुकरण के संबंध में भी अरस्तु का दृष्टिकोण जो है वो नैतिक और सामाजिक की अपेक्षा सौंदर्य शास्त्री है। तो ये नैतिक दृष्टिकोण किसका था और सामाजिक दृष्टिकोण ये था प्लेटो का, ठीक है, अनुकरण के संदर्भ में। जबकि इसका जो पक्ष था वो सौंदर्य शास्त्रीय था, है ना, ये ध्यान रख लेना, ये अंतर है दोनों में। बूचर के अनुसार, ये प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा गया था, जो बूचर हैं उनके अनुसार अनुकरण क्या है? अनुकरण का अर्थ है सादृश्य विधान अथवा मूल का पुनरुत्पादन। तो जो मूल चीज है उसको फिर से पुनरुत्पादित करना, यही क्या है, यही आपका अनुकरण है। सिर्फ सांकेतिक उल्लेख मात्र जो है बूचर इसको नहीं मानते। इसके अलावा डॉक्टर जॉनसन रहे, उन्होंने भी इसकी बात कुछ अलग तरीके से लिखा इसके संदर्भ में, ठीक है, अनुकरण के संदर्भ में। और फिर कुछ और लेखक भी रहे जिन्होंने इसके बारे में चीजें रखी हैं, तो वो मैं आपको पीडीएफ में बाद में डाल दूंगा, इसमें ऐड कर लूंगा चाहे कि और लेखकों ने भी इसके बारे में क्या-क्या चीजें जो है वो कही हैं। डॉक्टर जॉनसन हो गए, डॉक्टर नगेंद्र हो गए, या कोई और कथन रहे, रहे हैं, तो उनको भी एक बार आप देखें। आप चाहें तो अरस्तु के जो अनुकरण के संदर्भ में महत्वपूर्ण लेखकों के जो कथन है, ऐसे करके इसको सर्च करेंगे तो आपको कुछ ना कुछ चीजें जरूर मिल जाएगी। ठीक है, वैसे यही महत्वपूर्ण है और ये बार-बार पूछा जाता है, देखना लास्ट टाइम भी अभी जो पेपर हुआ है उसमें भी इसी चीज को पूछा गया था, और इससे पहले एक बार पीजीटी के एग्जाम में भी इस क्वेश्चन को पूछा था, आई थिंक पीजीटी या एलटी कमीशन के। ठीक है, तो ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, सादृश्य विधान यानी कि मूल का पुनरुत्पादन। सादृश्य विधान होता है किसी चीज के समकक्ष रखना, यानी कि पहले जो चीज थी उसी के समान कोई दूसरी चीज बनाना। ठीक है, वही बूचर के अनुसार ये रहा है अनुकरण। लास्ट में लिखते हैं कि अरस्तु कार्य व्यापार में निरत मनुष्य का अनुकरण का विषय मानते हैं। तो ये किसको अनुकरण का विषय मानते हैं, जो कार्य व्यापार में निरत हैं, है ना। ये चीज आप यहाँ पर ध्यान में रखिए। ये थी अरस्तु के संदर्भ में कुछ महत्वपूर्ण चीजें, जिन बातों को आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है कि क्या-क्या चीजें हैं अरस्तु के काव्य के संदर्भ में जो महत्वपूर्ण बातें थी। लास्ट में आता है अरस्तु के जो प्रमुख कथन हैं वो कौन-कौन से रहे। इन कथनों को आपने एक बार खुद से पढ़ लेना है और इन्हें याद रखना ही पड़ेगा, इससे बाहर कोई और चीज नहीं है। पिछली क्लास में हमने प्लेटो के भी कुछ एक कथन रखे थे, दो तीन, यहाँ पर इसके भी तीन चार कथन हैं, जिन कथनों को आप थोड़ा सा याद रख लें, हो सकता है भविष्य में आपके काम आए। ठीक है, क्योंकि वैसे अभी आज तक तो पाश्चात्य काव्यशास्त्र से कथन से रिलेटेड प्रश्न नहीं आया है कि लेखकों ने क्या कहा, लेकिन फिर भी अगर आ जाता है तो थोड़ा सा आप इसको एक बार जरूर देखिए। चार पांच कथन यहाँ पर इनके रखे हैं, तो एक बार आप इसको जरूर देखना। ठीक है, यही था अरस्तु, यही रहे इनके तीन प्रमुख जो काव्य सिद्धांत। I hope कि आप सब लोगों ने ये जो सारी चीजें हैं इनको पहले भी पढ़ा होगा और आज पढ़ने के पश्चात आपको थोड़ा सा कुछ आसान इसमें लगा होगा और आसान भाषा में मैंने वैसे बताने की कोशिश की है। अगर अभी भी आपको पता नहीं चला है तो एक बार आप फिर किताब को देखिए, उसके बाद भी पता ना चले तो उसके बाद हम इसको एक बार फिर से करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, ओके, यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन, किसी को कोई ऐसा लग रहा है कि अभी बहुत ज्यादा मुश्किल है या नहीं होगा, ऐसा तो नहीं है ना? आसानी से कर लेंगे अगर आ जाएं, पढ़ना है इसको एक बार एक, है ना, और उसके बाद आपको इसके अच्छे से नोट्स भी तैयार करने हैं ताकि आपको एग्जाम में कोई दिक्कत और परेशानी ना रहे। ठीक है चंपा, आया मजा?
हाँ जी सर।
हम्म। चलिए, तो आज हमारा अरस्तु का टॉपिक यहाँ पर कंप्लीट। कल वाली क्लास में हम जानेंगे अब फिर अपना जो वर्ड्सवर्थ हैं, जो बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है देखना, वर्ड्सवर्थ के बारे में और कॉलरिज, ये दोनों ही हम एक क्लास में कोशिश करेंगे इनको करने की। वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज दोनों ही परम मित्र रहे, है ना, और इनकी जो काव्य भाषा से संबंधित जो चीजें हैं वो महत्वपूर्ण हैं, उसको हम अगले क्लास में देखेंगे। साथ साथ कहानियों को पढ़ते रहना है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। एक बार फिर से आप सब लोगों को रक्षाबंधन की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। एंड आप सब लोग पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए और मुस्कुराते रहिए। ठीक है, ओके then, bye bye.